आज किस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कॉलिगेटिव प्रोपर्टी के बारे में जो ट्रिक्स एंड कंसेप्ट दूँगा उससे आप इस पे बिजड आने वाले किसी भी प्रोब्लम को बहुत इजली कर सकतो और बहुत कम कैलकुलेशन करके भी तो ध्यान से समझो कॉलिगेटिव प्रोपर्टी का ही एक दूसरा नाम हमने रखा है डेमोक्रेटिक प्रोपर्टी इसका मतलब क्या है कि जो कॉलिगेटिव प्रोपर्टी या डेमोक्रेटिक प्रोपर्टी होती है वो स्रीफ और स्रीफ किस पे डिपेंड करती है number of solute particle पर जो solute particle आप add कर रो उसके कितने numbers है कितने ions हो जाते है add करने के बाद उस पर depend करता है जैसे democracy में voting इस बात पर depend करता है कि कितने आदमी ने vote किया वो आदमी बड़ा है, छोटा है, अमीर है, गरीब है इससे फर्क नहीं परता तब वैसे ही, यहाँ पर जो properties है वो number of particle पर depend करेगा वो particle कौन है, sodium है, potassium है, chloride ion है, sulfate है doesn't matter, बास समझ में आ गए तो वो सारी property जो सरीफ और सरीफ number of solute particle पर depend करे तो उसको बोलेंगे colligative property और यह total 4 है, बट इस वीडियो lecture में अभी मैं 2 को ही discuss करूँगा ओके, यहाँ पर एक point किलियर होना चाहिए कि जो solute आप add करोगे जो solute add करते हो, वो actually solid state में होता है add करने से पहले, add करने के बाद आपको मालूम है वही phase हो जाएगा, उसका जो solvent का होता है तो solvent का phase हमारा यहाँ पर liquid है इसलिए finally वो solution liquid state में आ जाएगा तो यह पहला point के लिए रहोना चाहिए now conceptual feeling very very simple है यह कि देखो मैंने एक simple सा एक diagram ड्रॉ किया कि इसमें स्रीफ और स्रीफ water है वही water जो हम पीते हैं तो यह water है आपका तो आपको मालूम है कि water का boiling point होगा, pure water का जब water में आपने कुछ भी add नहीं किया है तो वह कितना होता है 100 degree Celsius, यह question में mention नहीं होगा, यह by default सबको याद रहता है, आपको याद रखना है, दे दिया तो बहुत अच्छी बात है, यह calvin में बात करें तो 373 calvin होता है तो यह होगया water का boiling point यह not लगाने का मतलब क्या है pure, pure का मतलब क्या होगया कि आपने अभी उस solvent में कुछ भी add नहीं किया अगर कोई solvent होंगे, तो उसका boiling point आपको दे देगा, आपको रटने की जुराद नहीं है, वैसे ही T not F कहीं पे लिखा है, इसका मतलब क्या है freezing point, Fp बोले तो freezing point of pure water, right अगर कोई दूसरा solvent होगा, तो solvent हो जाएंगे not जहां पी लगा, मतलब pure उसमें कुछ add नहीं किया है, water के case में आपको याद रखना है, 0 degree Celsius होता है या फिर 223 Kelvin या आपको याद रखना है, water एक universal solvent है, इसलिए उसका ये दोनों चीज़ याद रखना है एक point का और ध्यान रखना है, कोई भी liquid ध्यान दे, any liquid, कोई भी liquid तभी boil होता है, जब उस liquid का vapor pressure, उस liquid का vapor pressure, surrounding के pressure के बरावर हो जाता है, और surrounding generally हमारा atmosphere होता है, right तो जब surrounding का pressure और liquid का vapor pressure equal हो जागा तभी वो liquid boil होता है, ये point very very important है, ध्यान भी लखना है, right अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो pure water था, इसमें मैंने solute add कर दिया है, ये जो rate color है वो solute है, solute add कर दिया है, तो क्या होगा, तो boiling point जो हो जागा solution का उसको मैं TB से represent कर रहा हूँ boiling point, solution का, क्योंकि solute पला, solvent आगा है, तब ये solution हो गया तो इस solution का boiling point को TB से, और definitely ये जो TB है, boiling point, ये pure जो solvent होंगे उसके boiling point से जादा होगा इसलिए हम एक term define करते हैं that is elevation, क्योंकि जादा हो गया, elevate मतलब high right, elevation in boiling point जिसको मैं बोरना अपनी तरफ से change in boiling point भी आप बोल सकतो that is delta TB, और ये कैसे defined होगा, तो clearly है, चुकि ये बढ़ा है, तो TB minus T0B, right, और चुकि ये changes है, तो चाहे degree Celsius में निकालो, या कैलिवन में दोनों, same आएंगे तो ध्यान दे, ये जो elevation in boiling point है, ये आपका colligative property है, ध्यान रहे हैं, शिर्फ boiling point, colligative property नहीं है elevation in boiling point, that is ये delta TB, ये आपका colligative property है, ये शिरिफ और शिरिफ number of solute particle पर depend करेगा शिरिफ TB या T0B की बाद हम नहीं कर सकते हैं, बास समझ में आ गई तो only boiling point is not a colligative property, change in boiling point, ये elevation in boiling point ये colligative property graphical question भी आते हैं, y-axis पे vapor pressure ले लिया, x-axis पे temperature, और ये आपको दो curve draw कर देगा, और पूछा जाएगा कि इसमें कौन solvent है, कौन solution है, तो very simple है, ध्यान से देखो, आपको क्या करना है, एक line draw करना है, parallel to excess is, 180 वाली, जो surrounding atmosphere होंगे और वो जहां जहां पे curve को cut करेगा, we know कि solution का boiling point ज्यादा होगा, तो एक सेक्सिस पे temperature है, इसलिए ज्यादा वाला temperature solution को बताएगा, इसलिए curve solution का होगा, और पहला वाला curve solvent का, तो identify करवा सकता आपको, तो इस point का ध्यान लगना, next, अगर water में आपने, या किसी solvent में आपने solute add कर दिया, यहाँ पे blue color वाले solute है, तो अब जो freezing point होगा, उसको बोलेंगे freezing point of solution, क्योंकि इसमें solute plus solvent दोनों होगे, और यहाँ पे क्या होगा, जो freezing point solution का होगा, वो pure solvent से कम हो जाएगा, इसलिए word हम use करेंगे, depression, right, depression in freezing point, या इसी को change in freezing point बोल सकते और वो कैसे define करोगे, तो चुकि कम हो गया, इसलिए, delta tf कैसे define होगा, pure minus जो solution का होगा, right, ताकि यह quantity positive बन जाए, और again change in degree Celsius और calium में same रहेगा, तो यह जो depression in freezing point है, again यह colligative property है, delta tf इजे colligative property, शिरिफ tf या t0f या freezing point colligative property नहीं है, again इसके graph की बात करें, तो vapor pressure y axis पे, temperature x axis पे लेंगे, यह इस तरीके से curve होगा, तो यह जो black color वाले हैं, वो liquid solvent का है, और एक हम solid solvent का curve ड्रॉँ करेंगे, definitely we know t0f जो होगा, वो बड़ा होगा, right, इसलिए वो x axis पे आगे की तरफ आएगा, तो यह जहां पे curve को cut करेंगा, यह आपका solvent का होगा, और इधर वाला, यह वाला curve जो होजागा, वो solution का होगा, tf इसमें पीछे रहगा, t0f आगे रहगा, जबकि इसमें t0 भी पीछे रहेंगे, tb आगे रहेगा, तो बिल्कुल भी रटनिक जो होतनी है, practical feeling बिल्कुल किलियर है बेट आपको, कि water में, या किसी भी solvent में, solute art करोगे, तो boiling point बढ़ जाएगा, freezing point कम हो जाएगा, बस इतना ध्यान रखना है, right, now, एक word होता है, colligative property में कि normal colligative property and abnormal, तो यह क्या है, very simple, एक I हम define करते हैं, that is abnormal by normal, कुछ बच्चे confuse रहते हैं, उसके लिए simple है, I जो है, वो alphabet का vowel है, उसके आगे and word लगाते हैं, right, इसलिए and word से यादर कहेंगे, abnormal by normal, तो इसलिए यहाँ से, जो आप ध्यान से देखो, abnormal किसके बराब हो जागा, I into normal, तो हम क्या करेंगे, सम में आपको normal, जो colligative property होंगे, वो बता करकर करके, abnormal निकारना होगा, तो सिर्फ क्या करना है, उसको I से multiply कर देना है, और इस I का नाम है want of factor, इसको कैसे calculate करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे, तो यह बात clear हो गई होगी, right, अब हम बात करते हैं कि इन तोनों का calculation कैसे करेंगे, now, conceptual trick, तो right, elevation in boiling point, तो delta tb से define क्ये थे, यह हो जागा, I want of factor, into kb, एक constant है, into morality, और delta tb क्या था, tb minus t0b, यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात है, t0b तो fix हो गया, right, that is boiling point of pure solvent, यह fix हो गया, तो हम मैं कह सकता हूँ, अगर delta tb की value increase होगी, तो यह तब ही हो सकता है, जब tb increase हो, क्योंकि यह तो fix है, यह बढ़ेगा, तब ही delta tb increase होगी, तो एक point तो यह है, right, और यह कब बढ़ सकता है, ध्यान से देखो, delta tb कब बढ़ सकता है, चुकि kb एक particular solvent के लिए fix हो जाएगा, constant है, i और m पे depend करेगा, तो जब i into m की value increase होगी, अगर molality को भी same कर दिया question में, तो फिर जिसका i जादा होगा, उसका delta tb जादा होगा, that means, boiling point of solution बरेगा, इस type से, तो यह very very important है, इस पर बेस कई बार question पूछे जाते हैं, यहाँ पे जो kb है, वो solvent का constant है, water के case में आपको याद रखना है, 0.52 Kelvin kg per mole unit होगया, calculation को easy करने के लिए, 0.5 ले सकते हम, या half ले सकते हैं, यह kb into m अगर मैं करता, तो यह delta tb is equal to kb into m, तो यह normal qualitative property होता, और i से multiply कर दिया, तो भी बताया था, यह abnormal में आ जाएंगे, तो यहाँ ते clear होना चाहिए, यहाँ पे kb निकानने के और एक तरीके हैं, शरिफ यह formula ध्यान में रखना है, इसके base कोई problem नहीं पूछा जाएगा, just variation वाले पूछे जा सकते हैं, जैसे kb is directive proportional to, ध्यान से देखो तो, जो boiling point pure solvent का है, उसके square के directory proportional है, molecular mass of solvent के directory proportional है, और जो enthalpy of vaporization है, उसके inversely है, इसलिए इस formula को थोड़ा ध्यान में रखना है, किसके directly है और किसके inversely पूछा जा सकता है, यहाँ पर जो kb है, उसके different name हो सकते हैं, उसको molar elevation constant बोलते हैं, या फिर ebilioscopic constant भी बोलते हैं, ध्यान रहे, यह जो delta tb है, वह हमारा colligative property है, और वो molecular mass of solute के inversely होगा, कैसे, क्योंकि molality है, molality क्या होता है, moles of solute, और moles कैसे निकालेंगे, given weight by molecular weight, molecular weight नीचे आगा, इसलिए, तो कहीं पर colligative property increase हो रही है, तो मैंसा हो सकते हैं, कि जो solute का molar mass है, वो कम होगा, तो यह एक part होगी आपका, that is elevation in boiling point, जब water में, या किसी solvent में, कोई भी solute add करोगे, तो boiling point increase हो जाएगा, we know freezing point decrease हो जाएगे, इसलिए, नाम आया depression in freezing point, सब कुछ same रहेगा बेटा, इसलिए हमने इसको यहाँ पर किया, delta Tf, I into Kf into M, तो देखो, I same ही है, M same है, Kb की जगा Kf, B for boiling, और F for freezing है यहाँ पर, यह कैसे defined होता है, चुकि depression हो गया है, तो pure में से minus करना परेगा solution का, T not F minus Tf, इसलिए यहाँ पर ध्यान देना, अगर delta Tf increase हो रहा है, अगर यह increase हो रहा है, तो यह कब हो सकता है, ध्यान से देखो, यह तो आपका fix हो गया, तो इसमें तो कोई change नहीं होगा, और चुकि minus है, तो यह जब कम होगा, तभी यह difference बरेगा, इसलिए delta Tf तब increase होंगे, जब Tf कम होगा, that means, I into M को कम होना परेगा, अगर दोनों vary कर रहा है तो, अगर molality fix कर दिया, तो I को कम होना परेगा, want of factor को, तो यह again important इस पर based, कई question पूछ जाते हैं, Kf की value, water के case में आपको ध्यान रखना है, 1.86 होता है, जिसको calculation को easy करने के लिए, प्रॉक्स 9 by 5, या 2 भी ले सकते हैं, depending option कैसे हैं, तो यह ध्यान रखना है, other solvent का आपको given होगा, water की किसमें द्यान रखना, कभी-कभी water कभी दे देता है, again same Kf, सब कुछ यही रहेगा, R, T0B की जग़, T0F हो जाएंगे, यह same रहेंगे, यह thousand same, स्रिफ यहाँ पे vaporization, balling था, तो यहाँ पे fusion आ जाएगा, बाकी सब कुछ same रहेंगे, name इसके molar, freezing या depression constant बोल सकते हैं, या इसी को बोलते हैं, cryoscopic constant, ध्यान रहे, इसको ebilioscopic, इससे भी आपको पहचनवा सकते हैं, कि यह elevation in balling point वाला है, और इसको cryoscopic constant, यह ध्यान रखना है, again colligative property जो भी है, वो molecular mass of solute के inversely चलेंगे, तो यह point आपको ध्यान रखना है, now यह जो जितना I हमने multiply किया, abnormal वाला, जिसको want of factor बोलते हैं, तो I क्या होता है, 1 plus N minus 1 into alpha, इससे निकाल सकते हैं, बट यह formula कब लगाना, जब dissociation हो, और 99% question में dissociation ही होता है, जहाँ पे N क्या है, number of ions या particle, water में उस solute को add करोगे, तो वो कितने ions में break हो रहा है, तो वो N है, alpha degree of dissociation है, अगर association हो रहा होगा, तो फिर यह formula लगाएंगे, 1 plus 1 by N minus 1 into alpha, again N के कितने molecule associate हो रहे हैं, जैसे, you know acetic acid को जब benzene में रखते हैं, तो उसके 2 molecule acetic acid के combine हो जाते हैं, तो यहाँ पे N की जगा 2 put करना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे अगर NaCl हो, तो Na plus, Cl minus में पिर रखोंगे, आयन दोगे, तो इन की जगा 2, K2SO4 हो, तो 2 potassium, 1 sulfate है, तो इन की जगा 3, तो यह number of ions है, रही बात alpha की, तो यूरिया हो, glucose हो, फरक्टोज हो, सुक्रोज हो, जितने भी sugar हैं और यूरिया, उसका I fix है, 1 है, ओके, that means alpha 0 है, दूसरे case में, alpha salt का, या strong acid, या strong base का 1 होगा, unless question में कुछ mention करे, आपको मानना है कि, इसका 1 हो जाएगा alpha, ज्यान रहे, alpha 1 होगा, और weak acid, या weak base, या जो भी weak salt होगे, तो उसका alpha, either given होगा, या आपको बोला जागा, find out करने को, तो आप यहां से find out कर सकते हो, तो अगर I 1 कहीं पे ले रहो, तो वो normal हो गया, और अगर I 1 नहीं है, तो abnormal होगा, इसलिए हमने I लगा दिया सम्में, हम उसके according जाएंगे, तो यह point एकदम clear होना चाहिए, यूडिया, glucose, fructose, सुक्रोज, जितना भी है, सबका I 1 पूट कर देना है, that means alpha 0 हो जागा, strong acid, strong base, salt का जब तक question में कुछ mention नहीं करें, alpha 1 हो जाएगा, alpha 1 होगा अर्ध्यान रहे, तो इसलिए I N के बराबर ही हो जाएगा, और अगर weak acid, weak base होंगे, तो उनका आपको I, निकानने के लिए alpha given होगा, या फिर पूछा जाएगा I दे करके, तो यह है, पूड़ा आपको एक के लिए, अब हम application की बात करेंगे, question number 1 में, which will show, और इस तरीके से चार option given होगा आपको, 0.1 molar NACL है, 0.3 molar glycine है, 0.2 molar aluminium sulfate है, 0.1 molar K4 FECN6 है, और यह different question हो सकते हैं, इसलिए मैंने पूरे type को यहाँ पे cover किया है, largest freezing point depression, तो यहाँ पे ध्यान देना है, freezing point depression पुरा लिख दिया, मतलब आप से delta TF की बात कर रहा, और यह directive portional किसका होगा, I और M के, I और M क्यों ले रहे हैं, क्योंकि molality इसलिए ले रहे हैं, क्योंकि सबका molarity different है, और I तो आपको ले नहीं है, तो यहाँ पे ध्यान से देखो, पहले बाले में कितना हो जाएगा, point one into two, क्योंकि NaCl है, दो आइंस में लेंगे, और strong electrolyte है, glycine जितने भी organic solvent है, उनका one लोग है, तो यह शिरिफ point three into one रहेगा, इसका अप लेंगे, तो point two into, two aluminum और तीन sulfate, तो five करना पढ़ेगा, और इसका point one into, ध्यान दे, यह चार potassium और यह पूरा, as a whole बेरेक होता है, coordination compound है, तो चार और one, five हो गए, तो यह ही हो जागे, तो largest किसका होगा, जिसका सबसे ज़्यादा होगा, I into M, I into M, सबस्यादा किसका, देखो, यह point two आ गया, by the way, एक बढ़ लिख लो, यह point three हो गया आपका, यह one हो गया आपका, और यह point five हो गया, तो सबस्यादा किसका हो रहा है, C का, तो इसका option क्या हो जाएगा, C, largest freezing point, तो यहाँ पर बच्चे गलती करते हैं, largest freezing point किसका होगा, जिसका I into M, कम होगा, तो सबसे कम किसका अत्यादा से देखो, तो A का है, क्यों, क्योंकि delta Tf जो वो defined होगा था, T not F minus Tf, तो यह, यह तो fix था, यह जतना कम होगा, delta Tf उतना ज़्यादा होगा, इसलिए largest freezing point होने के लिए, यह ज़्यादा होने के लिए, क्या होना चाहिए, delta Tf को कम होना परेगा, तो इसलिए inversory चलेंगे, तो यह वाला आएगा, बट, अगर highest boiling point में पर पूछा जा, या largest boiling point, तो वो directly थे, इसलिए I into M सबसे ज़्यादा होना चाहिए, तो वो किसका है, again option C हो जाएंगे, lowest freezing point, freezing point कम किसका होगा, जिसका I into M सबसे ज़्यादा होगा, तो इसका भी option क्या हो जागा, फिर C, ध्यान देना, freezing point inversely चलते हैं, और lowest boiling point पूछा, तो I into M कम वाला, I into M सबसे कम किसम है, तो वो होजाएगा option A, right, largest elevation boiling point, यह again, पूरा पूछ दिया, वैसे भी directly होते हैं, तो largest किसका होजाएगा C, या फिर आपको order भी पूछा जा सकता है, तो बस यह ध्यान रखना है, जो भी आपको समझाया है, वो directly है, I into M के, तो यह point आपको ध्यान में रखना है, इसलिए question को carefully read करना है, कि वो depression in पूछ रहा है, या सिर्फ normal freezing point, या balling point पूछ रहा है, इस पे बहुत सारे problem पूछे गया, और पूछे जाते हैं, और correct order क्या होगा, कौन जादा होगा, काउन काम होगा, तिसलिए हमने सबको एक जगा संधाने की कोशिश किये, दूसरा इस type के question, if degree of decision of weak monobasic acid is given to you, point 3, then observed freezing point will be percentage higher than the expected, या theoretical, तो यहाँ पे ध्यान देना, DOD आपको given है, that means alpha आपको given है, point 3, weak monobasic acid है, तो monobasic मतलब, एक ही h plus दे पाएंगे वो, तो यह कैसे भी रेखोंगे, h plus और a minus में, तो n की value यहाँ पे कितना होगा, 2, हमारे लिए formula क्या था, i is equal to 1 plus n minus 1 into alpha, तो यहाँ से देखो, 1 plus n होगा, 2 minus 1, alpha होगा, point 3, तो यहाँ गया, 1.3, तो i 1.3 का होगा, point 3 ही जाद है, मतब 30%, तो answer कितना हो जाएगा, 30%, तो इस type के question आपको पूछे जा सकते हैं, next question number 3 में, lead storage battery content 38% by weight of h204, i given था, tf freezing point बताना था, kf given था, और option है आपके पास, तो ध्यान से देखो, अगर हमें formula की बात करें, तो delta tf is equal to i into kf into m, 2.67, kf given था 1.8, only thing is molality, आपको बताया था, आप molality कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे ध्यान से देखो, तो 38% by weight, इसका क्या मतलब है, 38% weight by weight, इसका मतलब क्या हो गया, percent मतलब की 100 gram, अगर आपने solution का लिया, तो उसमे 38 gram आपका solute है, तो इसका मतलब 62 gram कौन हो जाएंगे, solvent, अब हमें molality a small m निकालना है, तो यह कैसे निकालते हैं, तो 38 by 98, हेस्टेट आपको 4, moles of solute by mass of solvent, किसमे चाहिए गराम में, तो 62 by 1000, अब इसको देखो, एप्रॉक्स कल्कुरेशन कैसे करेंगे, 38 को 40 ले सकते हो, 98 को 100 ले सकते हो, divided by 62 को 60 और यह 1000, तो यह प्रॉक्स में आजाएगा, यहाँ पे 6, कैसे हैं, द्यान से देखो, एक 0 से एक 0 कैंसल, यह 0 से यह 0 कैंसल, यह भी 0 से यह 0 कैंसल, 40 by 60, तो 6.6 सम्थिंग आएगा, मैं 6 लेके चल रहा हूँ, अब यहाँ पे आपको, मुलालीटी पुट कर देना है, तो द्यान से देखो, इन 2, यह 6.something है, एक प्रॉक्स में 6 ले रहा हूँ, द्यान से देखो, तो यह 2.5 और इसको 2 ले सकते हैं, यह 2.5 और यह 2, तो यह कितना हो गया, 5 और यह 6, तो यह 30 आगया, तो यह एक प्रॉक्स में 30 हो गया, तो आप डेल्टा टी एफ क्या होता, आपको यह भी मालूम है, टी नॉट एफ, डैट इस 273, माइनस टी एफ, इस इकल टू कितना है, 30, तो इधर लाओगे, तो टी एफ कितना जाएगा एफ रॉक्स में, 243, तो ओप्शन कुन हो जाएंगे, तो देखो कैसे मैं कल्कुलेशन को मिनिमाईज किया हूँ, इस बात को ध्यान में रखना, ऐसे आपको करना परेगा, कुशन नमबर 4 में, डेल्टा टी बी 4 केल्विन है, अगर मॉलालीटी 1.5 है, डेल्टा टी एफ 4 केल्विन है, मॉलालीटी 4.5 है, यह वट प्रॉबलम था, मैंने जो गिवन है वो लिखा है, रेशियो ऑफ के बी बाई केफ निकाना है, ग्लूकोस सलूशन है, ग्लूकोस सलूशन बोलते ही, आई कितना हो गया 1, तो अगर मैं डेल्टा टी बी लिखूँ, तो वो क्या हो जाएगा, आई 1 हो जाएगा बाई देवो, के बी इन्टु एम, डेट इस नथिंग बट के बी इन्टु एम, क्योंकि आई 1 हो गया, डेल्टा टी एफ अगर मैं लिखूँ, तो ये आई इन्टु के एफ इन्टु एम होता, आई इसका भी बन, तो ये हो जाता के एफ इन्टु एम, हमें रेशियो निकानना है, के बी बाई के एफ का, तो दोनों को डिवाइट कर दो, तो डेल्टा टी बी बाई डेल्टा टी एफ क्या हो जाएगा, के बी बाई के एफ और उसकी मुलालिटी, एम राइट डिवाइड़ बाई, इसको मैं एम डैस कर देता हूँ, तकि आपको किलियर रहे, तो ये ध्यान से देखो, ये दोनों 4,4 था, तो ये 1 ही हो गया, ये के बी बाई के एफ, और ये एम जो था आपका वो ध्यान से देखो, तो 1.5 था और ये 4.5, इनका रेस्यों चाहिए, तो इधर जाएंगे, तो इसलिए के बी बाई के एफ केतना हो जाएगा, 4.5 बाई 1.5 डैट इस 3, तो इस टाप के इन्टीजर टाप में पूछे गए, वेरी सिंपल है, तो मेरे कहने का क्या मतलब है, कि द्यान से देखो, डेल्टा टीब इसकल टो आई इंटू के बी इंटू एम, यही है बेटा, फर्मूला तो बस यही है, अब इसमें सारी वेलू दे करके, खोई एक अन्नोन क्या जा सकता है, ज़रूर नहीं कि हलवार डेल्टा टीब पूछा जाए, आपको डेल्टा टीब एम दे करके आई पूछा जा सकता है, या फिर आई के भी दे करके एम पूछा जा सकता है, and so on different way हो सकते हैं but formula बार बार यही लगेगा next question number 5 में boiling point of 2 solvent x and y having same molecular weight दियान दे molecular weight same है r in the ratio 2 is to 1 enthalpy of vaporization 1 is to 2 ratio में boiling point elevation constant x और y का कैसे related होगा तो you know जो formula था हमारे पास kb is equal to क्या था r t not b का square molecular mass of solvent right divided by thousand into delta h vaporization यह question उसी से related है तो r के बारे में तो cancel हो जाएगा solvent का molecular weight same है तो cancel हो जाएगे thousand cancel हो जाएगे तो यह t not b के square के डारेक्ट ही है और enthalpy of vaporization के inversely है तो इसलिए kb of अगर x लिखूं तो वो ध्यान से देखो 2 का square क्या हो जाएगा 4 और delta h vaporization 1 है तो यह 1 हो जाएगे और kb divided by kb of y लिखें तो right वो क्या हो जाएगा तो 1 का square तो 1 ही हो जाएगा और वो 2 ऊपर चले जाएगे तो कितना हो जाएगा 8 तो इस step से पूछा जा सकता है तो m की value यहाँ पर कितना हो जाएगा 8 times of y तो इस step से पूछा हो सकता है question number 6 में boiling point of 2% aqua solution of non-volatile solute a is equal to boiling point of 8% non-volatile solute b तो relation क्या होगा तो इस step से पूछा जा सकता है तो यहाँ पर ध्यान देना है कि हमें boiling point की बात हो रहा है delta tb क्या था i into kb into m यहाँ पर non-volatile solute है तो i 1 हो जाएगा kb same solvent होंगे तो same हो जाएगा शरीफ m पे depend करेगा अब हमें molality निकालना यह 2% बताया नहीं कि यह percentage by weight है या volume है तो ऐसे condition में हमें जो चाहिए उसके according चुक्कि हमें molality चाहिए तो हम इसको मानेंगे कि यह जो 2% है वो by weight है that means क्या हो गया कि 2 gram solute का है तो 98 gram कौन हो जाएगे solvent तो यह दोनों चीज equal कब हो सकती है जब यह 2 by molecular mass of A तो यह moles by वो 98 by 1000 दोनों में same ही रहेगा by the way cancel हो जाएगा should be equal to 8 by MB और यह तो same ही रहेंगे 98 by 1000 तभी दोनों same हो सकते हैं क्योंकि equal हो रहा है तो यह cancel हो जाएगे अब ज़्यादा solve करने की जो तो नहीं है ध्यान से देखो इसका 2 gram इसके 8 gram से equal है का मतलब इसके molecular weight को जादा होना पड़ेगा जादा से divide करेंगे तभी कम होगा क्योंकि इसका कम ही इसके जादा से equal हो रहा है तो MB greater होना चाहिए तो MB greater होने चाहिए तो एक यह option है और एक यह option है तो यह दोनों option तो पहली यह थे और यहां से दिख रहा यह 2-4 times में तो answer क्यों हो जाएगा B तो I hope मेरा यह परियास आपको पसंद आया होगा इसमें बेटा हमने depression in freezing point and elevation in boiling point का और में detailed discussion कर लिया है इससे बाहर कोई problem नहीं आ सकता आप सारे problem को कर सकतो एक बात का ध्यान रखना कि dilute solution के लिए जो molarity होता है वही approach molarity होता है तो इसमें confuse नहीं होना है Thank you